किसी भी परीक्षा से पहले उसके मॉक टेस्ट देना या प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना इसलिए ज़रूरी हो जाता है ताकि हम अपने ज्ञान को एक बार अच्छे से चेक कर सकें। और आपके ज्ञान को बढ़ाने के लिए और आपकी थोड़ी सी मेमोरी को शार्प करने के लिए ही आज हम एक और सॉल्व पेपर आपके बीच में लेकर आए हैं, जो वर्ष 2014 और 15 में हिंदी सेट की परीक्षा में पूछा गया था। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुभाष और आप देख रहे हैं hindi sahitya warta. तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। इसमें हम देखेंगे जो 2014 और 15 में सेट की परीक्षा में प्रश्न पूछे गए थे उनके बारे में। तो देखिए, सबसे पहला प्रश्न है इसमें, धर्म का प्रभाव कर्म, ज्ञान और भक्ति इन तीन धाराओं में चलता है, उपयुक्त कथन किसका है? तो देखिए, धर्म का प्रभाव कर्म, ज्ञान और भक्ति तीन धाराओं में चलता है, ये बात कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा, क्योंकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के जो निबंध है, देखिए मैं पहले से ही कहता रहा हूं कि वो बहुत महत्वपूर्ण है और जो चिंतामणि में क्या है, संकलित हैं। इनके निबंधों में से कई बार पंक्तियां पूछ ली जाती हैं और आचार्य रामचंद्र शुक्ल के लगभग सौ जो कथन है दोस्तों वो हमने discuss किए हुए हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के नाम से हमारी प्लेलिस्ट बनी है, उसको आप देख सकते हैं, वहां पर इनके जितने भी कथन हैं वो हमने रख दिए हैं। प्रश्न संख्या दो है, देखिए, अब्राहम जॉर्ज ग्रियर्सन के अनुसार भक्ति क्या है? तो देखिए इन्होंने कहा है इसको ईसाइयत की देन, ठीक है, जबकि स्वाभाविक किसको कहा है इसने कि कि स्वतः ही जो है वो भक्ति आंदोलन का होना ऐसा ही था जैसे वो आई है। तो ये कहा था देखिए जो हमारे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं उन्होंने, ठीक है। जबकि इस्लामी आक्रमण का प्रभाव कौन मानते हैं? ये मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। जातीय आंदोलन इसको किसने कहा है? ये कहा है रामविलास शर्मा जी ने, ठीक है। तो भक्ति आंदोलन के बारे में अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग मत दिए हैं, इनके बारे में याद करना जरूरी है। यहाँ पर ग्रियर्सन के बारे में पूछा गया था तो ये कहते हैं इसको ईसाइयत की देन। नेक्स्ट देखिए, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन की निर्गुण धारा के उत्थान में शिल्पियों और जाटों की प्रमुख भूमिका निभाने वाले इतिहासकार हैं। तो देखिए दोस्तों, इस प्रश्न का उत्तर देते वक्त आप कंफ्यूज इसलिए हो सकते थे क्योंकि इरफान हबीब और रामशरण शर्मा इन दोनों ने ही इस संबंध में बातें कही हैं। लेकिन इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर ए, इरफान हबीब, जो किस किस तरीके के ये आलोचक हैं, ये है देखिए आपके जो मार्क्सवादी चिंतक, ठीक है ना, इतिहासकार, ठीक है, इरफान हबीब इसका क्या है, सही उत्तर होगा। और ये वाला प्रश्न आपको जो हिंदी साहित्य का सरल इतिहास है देखिए विश्वनाथ त्रिपाठी का, उस वाली पुस्तक में इसका उत्तर आपको अच्छे से मिल जाएगा कि क्या इन्होंने पूरी बात कही थी जो आपका भक्ति आंदोलन या भक्ति या मध्यकाल जो था उसके बारे में, ठीक है। तो इसकी जो पृष्ठ संख्या बारह है उसको आप एक बार ज़रूर देखिएगा, हिंदी साहित्य का सरल इतिहास, ठीक है, ये प्रश्न आपको वहां पर मिल जाएगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस पंक्ति का संबंध उलटबांसी से है? तो उलटबांसी कौन करते थे? ये थे आपके जो कबीरदास जी थे, वो कहते थे। और किस पंक्ति में देखिए, विकल्प नंबर डी, जल में सिंह घर करे मछली चढ़े खजूरी, तो डी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, जायसीकृत पद्मावत की विशेषता नहीं है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है देखिए वो है सर्गों में विभाजन, क्योंकि पद्मावत में क्या थे, खंड थे। क्लियर है।
तो अगला जो प्रश्न हम देख लेते हैं कि भक्ति की किस धारा में रहस्यवाद की अभिव्यक्ति स्थूल गोचर विशिष्ट प्रतीकों के माध्यम से हुई है। इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर बी, प्रेमाख्यानक काव्य। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या सात, सूरसागर का आधार क्या है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर डी, श्रीमद् भागवत। और ये वाला प्रश्न दोस्तों अभी शायद नेट की परीक्षा में भी पूछा गया था, तो बहुत महत्वपूर्ण है ये कि सूरसागर का आधार क्या है, श्रीमद् भागवत है। खासकर जो भी कृष्ण भक्ति काव्य रहा है उसका आधार क्या है, श्रीमद् भागवत को ही माना जाता है। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या आठ, तुलसीदास की कौन सी रचना अवधी भाषा में लिखी गई है? तो देखिए अवधि में पूछा गया है कि इनकी कौन सी रचना है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर सी। तो तुलसी की जो रचनाएं हैं देखिए बारह इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं, इनको छः जो है इनकी अवधि में है, जबकि छः इनकी क्या है ब्रज भाषा में है। और इनको याद करने की ट्रिक भी हमने दोस्तों बताई हुई है। अगर आप चाहते हैं कि आपको वो ट्रिक मालूम हो तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर, जहां पर हमने तुलसीदास के बारे में discuss किया हुआ है भक्तिकाल के अंतर्गत जो हमारा इकाई दो है, वहां पर अच्छे से हमने इसको विस्तार से बताया हुआ है कि कौन इनकी जो है ब्रज की हैं और कौन अवधि की हैं। ठीक है, यहाँ पर इसका सही उत्तर होगा रामलला नहच्छू। नेक्स्ट है देखिए केशवदास के आचार्य कर्म में किन संस्कृत आचार्यों के ग्रंथों को आधार बनाया गया है? तो केशव ने बनाया था देखिए भामह और उद्भट को। तो विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला है देखिए यदि प्रबंध काव्य एक विस्तृत वनस्थली है तो मुक्तक एक चुना हुआ गुलदस्ता है। तो ये बात कही थी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, किसके संबंध में, जो आपका बिहारी सतसई है उसके संबंध में, इसलिए इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा यहाँ पर विकल्प नंबर बी बिहारी। ठीक है, और इस वाले कथन के बारे में भी हमने विस्तार से चर्चा आचार्य रामचंद्र शुक्ल के प्रमुख कथनों वाले लेक्चर में की हुई है। नेक्स्ट देखिए भूषण के ग्रंथ शिवराज भूषण में मुख्यतः निरूपण हुआ है, तो इसमें हुआ है देखिए विकल्प नंबर डी अलंकारों का। और भूषण एकमात्र ऐसे कवि थे जो रीतिकाल में किस तरीके की रचनाएं रच रहे थे, आपकी जो वीरतापरक है ना, क्लियर है, सबसे ज्यादा वीर रस की कविताएं इन्होंने ही लिखी हैं। उसके बाद देखिए प्रेम मार्ग का ऐसा प्रवीण और धीर पथिक तथा जमादानी का ऐसा दावा रखने वाला ब्रजभाषा का दूसरा कवि नहीं हुआ है। तो उपयुक्त कथन किस कवि के संदर्भ में है? तो यह है देखिए आपका विकल्प नंबर सी घनानंद के संदर्भ में। और प्रश्न ये भी उठ सकता है कि ये किसकी पंक्तियां हैं, तो ये कही हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। और ये वाली पंक्तियां आपको मिल जाएगी हिंदी साहित्य का जो इनका इतिहास है, पृष्ठ संख्या दो सौ इक्यानवे में आप इसका उत्तर देख सकते हैं, जहां पर घनानंद के संबंध में शुक्ल जी ने बातें कही हुई हैं। नेक्स्ट देखिए भारत में आधुनिकता का वैचारिक आधार नहीं है। तो भारत में जो आधुनिकता का वैचारिक आधार नहीं है देखिए वो है आपका राजतंत्र। ये आधुनिकता के अंतर्गत नहीं आता है, बल्कि जबकि पूंजीवाद, प्रेस, प्रेस का आगमन और औद्योगिकरण, ये क्या है, ये आपका इसके आधार में आते हैं। नेक्स्ट देखिए, महावीर प्रसाद द्विवेदी को हिंदी नवजागरण के चतुर्थ उत्थान का पुरोधा पुरुष किसने कहा है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर सी, रामविलास शर्मा ने। तो रामविलास शर्मा मार्क्सवादी चिंतक हैं, इन्होंने ये बात कही हुई है। नेक्स्ट देखिए, प्रिय प्रवास का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर बी 1914। प्रिय प्रवास को अन्य नाम जाना जा, दिया जा गया है आपका ब्रजांगना विलाप, ठीक है। और ये खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य इसको माना जाता है। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध इसके क्या हैं, रचनाकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मैथिली शरण गुप्त के संबंध में है। देखिए इनके द्वारा अनुदित रचना कौन सी है? तो देखिए इनकी जो अनुदित रचना है वो है उमर खयाम की रुबाइयाँ। विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या सत्रह, धूल की ढेरी में अनजान छिपे हैं मेरे मधुमय गान, इस पंक्ति के रचयिता कौन हैं? तो इस पंक्ति की जो रचयिता हैं देखिए हैं सुमित्रा नंदन पंत जी, जिन्हें प्रकृति का सुकुमार कवि भी कहा जाता है और ये छायावाद की बृहद त्रयी में शामिल हैं। नेक्स्ट देखिए जयशंकर प्रसाद पर किस दर्शन का प्रभाव है? तो जयशंकर प्रसाद पर देखिए किस दर्शन का प्रभाव था, विकल्प नंबर बी शैव दर्शन का प्रभाव है ना। नेक्स्ट देखिए राष्ट्रीय काव्यधारा के कवि कवित्री नहीं हैं, तो इनमें से जो नहीं है देखिए वो है केदारनाथ अग्रवाल। ये किसके अंतर्गत आते हैं? ये आते हैं आपके जो प्रगतिवादी लेखकों के अंतर्गत या कवियों के अंतर्गत। हिंदी में मुक्त छंद के प्रथम कवि किसे कहा जाता है? तो ये है देखिए हिंदी के जो मुक्त छंद के प्रथम कवि हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, और रबर छंद या केंचुआ छंद भी इनके छंदों को कहा जाता है और इसके इसके चलते इनकी आलोचना की जाती है। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित में से किस रचनाकार की कविताएं वेदना में जन्म लेकर करुणा में परिवसित होती हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए महादेवी वर्मा। तो महादेवी वर्मा की रचनाओं में ही हमें वेदना और पीड़ा देखने को मिलती है, इसीलिए इनकी जो प्रमुख पंक्तियां हैं देखिए मैं नीर भरी दुख की बदली, है ना। नेक्स्ट देखिए इतिहासवाद का संबंध किस विचारधारा से है? तो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी कई बार परीक्षा में पूछा गया है, नेट की परीक्षा में भी इसको पूछ लिया गया था। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर बी मार्क्सवाद। तो मार्क्सवाद क्या मानते हैं? इतिहासवाद का संबंध मानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अस्तित्ववाद के विचारक हैं। तो अगर हम कार्ल मार्क्स की बात करें तो ये मार्क्सवादी ही हैं, रामविलास शर्मा भी मार्क्सवादी चिंतक हैं, जयपाल सात्र क्या हैं, ये आपके अस्तित्ववादी हैं, जबकि मिशेल फूको क्या हैं, ये समाजवादी विचारक हैं। नेक्स्ट आता आपका देखिए विकल्प नंबर चौबीस, मैंने उनको जब जब देखा लोहा देखा, लोहा जैसा तपता देखा, गलते देखा ढलते देखा, मैंने उसको गोली जैसा चलते देखा। उपयुक्त पंक्तियां किस कवि की हैं? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर डी केदारनाथ अग्रवाल। तो उनकी ये प्रमुख पंक्तियां हैं।
हिंदी में प्रयोगधर्मिता का कवि किसे माना जाता है? तो देखिए, प्रयोगधर्मिता का कवि माना जाता है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी को, और इन्हीं को ही प्रयोगवाद का प्रवर्तक माना जाता है, इसीलिए प्रयोगधर्मी कवि कहलाए हैं, है ना। और प्रयोगवाद का प्रवर्तन कब हुआ था? 1943 में। प्रयोगवाद में कितने कवि थे? सात कवि थे, ठीक है। कौन कौन से थे उनको याद करने की ट्रिक है अरागी प्रभा मुने, है ना। तो ये कंप्लीट हम आगे discuss करेंगे इसको कि आप इस ट्रिक से कैसे इनको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, हाय हाय टॉलस्टॉय कैसे मुझे दिख गए सितारों के बीच बीच, घूमते व रुकते पृथ्वी को देखते, उपयुक्त पंक्तियों के रचयिता कौन हैं? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर ए, मुक्तिबोध। क्लियर है। प्रश्न संख्या 26 है, देखिए इसका विकल्प नंबर ए सही होगा, मुक्तिबोध की ये प्रमुख पंक्तियां हैं। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या 27, समकालीन कवियों में किसका संबंध सक्रिय पत्रकारिता से रहा है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर डी, रघुवीर सहाय। इनका संबंध किससे है? सक्रिय पत्रकारिता से। नेक्स्ट देखिए, मिथकीय चेतना के कवि कौन हैं? तो मिथकीय चेतना के जो कवि हैं देखिए वो हैं आपका विकल्प नंबर ए, कुंवर नारायण, ठीक है। नेक्स्ट है, मैं उपन्यास को मानव का चित्र मात्र समझता हूँ, मानव चरित्र पर प्रकाश डालना और उसके रहस्यों को खोलना ही उपन्यास का मूल तत्व है। उपयुक्त कथन किसका है? तो ये कथन है मुंशी प्रेमचंद जी का। विकल्प नंबर सी क्या होगा, इसका सही उत्तर होगा। तो देखिए उपन्यासों के संबंध में साहित्यकार क्या कहते हैं, विद्वान क्या कहते हैं, इसकी भी हमें जानकारी होना जरूरी है। नेक्स्ट देखिए, चंद्रकांता किस श्रेणी का उपन्यास है? तो यह आपका तिलिस्मी और अय्यारी। और चंद्रकांता उपन्यास किसका है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में गोदान के संदर्भ में कौन सा पात्र समुच्चय सही है? होरी, धनिया और गोबर। तो विकल्प नंबर ए ही इसका क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। तो देखिए बहुत ज़्यादा मुश्किल प्रश्न नहीं पूछे गए थे Set परीक्षा में, और इसी तरीके का प्रश्न पूछने की संभावना इस बार भी है, है ना। तो इसलिए हमारे जो पाठ्यक्रम में शामिल जो जो चीज़ें हैं उनको एक बार आप ज़रूर देख लें, प्रमुखता से जो जो मेन मेन पॉइंट्स हैं उसमें उनको नोट कर लें, ठीक है। खंडों की निम्नलिखित क्रम सूची किस उपन्यास में है? प्रथम खंड उषा और ईश्वर, द्वितीय खंड बीज और अंकुर, तृतीय खंड प्रकृति और पुरुष, चतुर्थ खंड पुरुष और परिस्थिति। तो यह देखिए आपका शेखर एक जीवनी जो अज्ञेय का उपन्यास है 1941 में, ठीक है, और दूसरा भाग 1944 में इसका प्रकाशित हुआ था, ठीक है। तो उसके ये चार भाग हैं। बत्तीस का होगा आपका देखिए विकल्प नंबर सी। नेक्स्ट है देखिए थर्टी थ्री, निपुणिका और सुचरिता किस उपन्यास की पात्र हैं? तो ये है बाणभट्ट की आत्मकथा। ये वाला उपन्यास भी किसका है? अज्ञेय जी का ही है। और ये कब लिखा था आप ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। इतना मैं आपको ज़रूर बता दूं कि 10-10 साल का अंतर इन्होंने अपने उपन्यासों को लिखने के लिए दिया था। पहला इकतालीस, दूसरा इक्यावन और तीसरा उन्नीस सौ इकसठ। और कौन-कौन सा कब लिखा था ये आप मुझे बता सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, काव्यात्मक भावुकता किस रचनाकार की कहानियों में पाई जाती है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये है जयशंकर प्रसाद जी के काव्य कहानियों में। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या पैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सी लेखिका नई कहानी आंदोलन से जुड़ी हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा उषा प्रियंवदा, यही इनमें क्या है, नई कहानी आंदोलन से जुड़ी हैं। निम्नलिखित में से भारतेंदु का कौन सा नाटक अनुदित है? तो भारतेंदु का जो अनुदित नाटक है देखिए वो है कर्पूर मंजरी। बाकी के तो जो तीन उपन जो नाटक हैं वो क्या हैं आपके मौलिक नाटक हैं। जबकि कर्पूर मंजरी के जो मूल नाटककार हैं देखिए ये राजशेखर हैं, इन्होंने प्राकृत में इसको लिखा था और भारतेंदु ने अठारह सौ पचहत्तर में इसको क्या है कर्पूर मंजरी शीर्षक से ही अनुदित किया था। स्त्री चेतना की दृष्टि से महत्वपूर्ण नाटक कौन सा है? तो देखिए जयशंकर प्रसाद के नाटकों के आधार के बारे में हमेशा प्रश्न पूछा जाता है और नेट की परीक्षा में भी इस बार इनके एक कामना जो नाटक था उससे प्रश्न पूछा गया था। इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर सी, ध्रुव स्वामिनी। क्लियर है? विकल्प नंबर सी थर्टी सेवन का देखिए सही उत्तर होगा कि इसमें क्या है, स्त्री चेतना की दृष्टि से महत्वपूर्ण बताया गया है इस नाटक को। ठीक है, अर्थ नहीं था, कुछ भी अर्थ नहीं था, जीवन के अर्थहीन सूने गलियारे में पहरा दे देकर अब थके हुए हैं हम, अब चुके हुए हैं हम। उपयुक्त पंक्तियां किस नाटक से उद्धृत हैं? तो देखिए ये पंक्तियां उद्धृत हैं आपके अंधायुग नाटक से और अंधायुग नाटक पाठ्यक्रम में शामिल है दोस्तों, इसलिए अंधायुग के या तो क्रमों को अच्छे तरीके से याद कर लें कि उनके जो अंक हैं उनको अच्छे तरीके से याद रखना है, क्योंकि ये परीक्षा में भी पूछा गया था। उनके पात्र कौन-कौन से हैं उसके बारे में पूछा जाता है और अंधायुग के जो प्रमुख कथन हैं उनके बारे में भी पूछा जा सकता है, इसलिए उनको याद करना एक बार जरूरी है। नेक्स्ट है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंधों की नहीं है? मनोविकार विषयक, साहित्य साहित्य सिद्धांत विषयक या फिर साहित्यालोचना विषयक या फिर लालित्य विषयक। तो देखिए निबंधों का जो नहीं है, है ना, वो कौन सा है उनका, आ, वो है आपका देखिए विकल्प नंबर डी लालित्य विषयक, क्योंकि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं देखिए ये ललित निबंधकार नहीं है और यही बात इस बार यूजीसी नेट की परीक्षा में घुमा फिरा के पूछी हुई थी कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस प्रकार के निबंधकार नहीं है, तो वो हैं ललित निबंधकार। तो विकल्प नंबर डी इस प्रश्न का उत्तर सही है। नेक्स्ट है देखिए, अशोक के फूल पुस्तक का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर सी 1948। और अशोक के फूल बहुत प्रमुख रचना है और ये किसकी है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बता सकते हैं। एक बार आप इसको भी जरूर देख लें, निबंधों को भी। कुबेरनाथ राय के निबंधों का संबंध भारत के किस प्रदेश से है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए उत्तर प्रदेश। इकतालीस का विकल्प नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा निबंध विद्यानिवास मिश्र का नहीं है? मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, ये बिल्कुल है इनका। तुम चंदन हम पानी, ये भी इनका ही है, जबकि मैंने सिल पहुंचाई भी इन्हीं का ही है। और जो डी है देखिए आम फिर बोरा गए हैं, ये इनका निबंध नहीं है। तो ये किसका है ये भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइएगा और एक बार आप इसको भी देख लीजिएगा।
नेक्स्ट देखिए, आचार्य दंडी के अनुसार काव्य सृजन के लिए निम्नलिखित में से किस तत्व की अनिवार्यता नहीं है? तो दंडी क्या मानते हैं कि काव्य के सृजन के लिए कौन सी चीज़ जरूरी नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर डी, प्रशिक्षण। ठीक है ना, 43 का देखिए डी, प्रशिक्षण की जरूरत काव्य सृजन के लिए नहीं पड़ती है, जबकि प्रतिभा और निर्मल बहुज्ञता और अभ्यास की जरूरत उसके लिए पड़ती है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से रस सिद्धांत के व्याख्याकार नहीं हैं, भट्टलोलट, शंकुक, भट्टनायक या फिर भामह। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी, भामह, क्योंकि भट्टलोलट का जो उत्पत्तिवाद है देखिए, शंकुक का अनुमितिवाद, जबकि भट्टनायक का क्या है, भुक्तिवाद है, और चौथे जो थे देखिए वो कौन है, आनंदवर्धन। ठीक है, तो उनका कौन सा है, अभिव्यक्तिवाद है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, रस मीमांसा के लेखक कौन हैं? तो इसके जो लेखक हैं देखिए विकल्प नंबर बी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, है ना। नेक्स्ट है, न ही रसादृते कश्चिदर्थः प्रवर्तते है, यह कथन किसका है? तो ये वाला कथन है देखिए आचार्य भरत मुनि जी का। विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही होगा। यद्यपि रत्नाकर का काव्य छंद, शब्द मैत्री, अलंकार आदि की दृष्टि से उत्कृष्ट हैं, किंतु उसकी विषय वस्तु अनिवार्य नहीं, अतः वह पिष्टपेषण है। जो काव्य अनिवार्य नहीं उसे महान नहीं कह सकते। उपयुक्त कथन के आलोचक कौन हैं? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर सी, आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी जी। नेक्स्ट देखिए, हिंदी में लोकमंगल की अवधारणा के स्थापक आलोचक कौन हैं? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो यही क्या है, लोकमंगल की अवधारणा के स्थापक माने जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी धारणा मार्क्सवादी समीक्षा के अंतर्गत नहीं आती? तो मार्क्सवादी समीक्षा के अंतर्गत जो धारणा नहीं है देखिए वो है आपका रूपवाद, जबकि ऐतिहासिक भौतिकवाद, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद और वर्ग संघर्ष की बात मार्क्सवादी करते हैं। नेक्स्ट देखिए, अनुकरण सिद्धांत का आधार ग्रंथ क्या है? तो अनुकरण का सिद्धांत किसने किया दिया था? ये दिया था आपके एरिस्टोटल ने, और उनकी जो प्रमुख रचना है देखिए ऑन पोइटिक्स, यही इसका क्या है, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, साहित्य समीक्षा सिद्धांत प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म के लेखक कौन हैं? तो ये वाला प्रश्न थोड़ा सा हट के पूछा था, यहाँ से थोड़ा सा घुमा के, तो ये किसके हैं देखिए, ये है आपका विकल्प नंबर सी, आई ए रिचर्ड्स के। ठीक है, हो सकता है आपको साहित्य समीक्षा सिद्धांत के लेखक के बारे में दिया जाए, principle of literary criticism English में न लिखा हो, तो इसलिए इसका सही उत्तर हमें पता होना चाहिए और प्रश्नों के बारे में भी अच्छे से जानकारी होना जरूरी है। पेरी इप्सुस ग्रंथ केंद्रित है, तो ये है देखिए आपका विकल्प नंबर बी, जो आपका उदात्त तत्व पर। हम सफल या बेहतर अभिव्यंजना को ही सौंदर्य कह सकते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, क्योंकि अभिव्यंजना जब सफल होती है तो अभिव्यंजना नहीं रह जाती। उपयुक्त कथन किसका है? तो देखिए अभिव्यंजनावाद किसका था, आपका बेनेदेतो क्रोचे का। तो 53 का सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी। नेक्स्ट देखिए, विरेचन सिद्धांत का अर्थ क्या है? इसका जो सही अर्थ है देखिए ये है आपका शुद्धिकरण। तो विरेचन का सिद्धांत भी किसने दिया था, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, नई समीक्षा पर केंद्रित पुस्तक द न्यू क्रिटिसिज्म के लेखक कौन हैं? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए जॉन क्रोरे रेंसम।
ठीक है, नेक्स्ट देखिए, किस पाश्चात्य विद्वान ने पहली बार नई समीक्षा शब्द का प्रयोग किया है? तो सबसे पहले नई समीक्षा का प्रयोग किया था प्रोफेसर एस ई स्पिनगर्न ने। ठीक है, तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सी पंक्ति पद्मावत से है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर ए, मोर दुई नैन चूही जसी ओरी। ये वाली पंक्तियाँ कहाँ हैं? पद्मावत से हैं। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या अट्ठावन, दधी दुर्बा रोचन फल फूला नव तुलसी दल मंगल मूला भरी भरी हेम थार मामिनी गावत चली सिंधुर सिंधुरगामिनी। ठीक है, रामचरितमानस की उपयुक्त पंक्तियाँ हैं। तो ये है देखिए आपका जो राम द्वारा लंका विजय के बाद अयोध्या आने के समय की, विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या 59, उधो बिरहो प्रेम करे ज्यों बिन पुट पट गहे नरागही पुट गहे रसही परे। ठीक है, उपयुक्त पंक्तियाँ किस पुस्तक से उद्धृत हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए होगा आपका विकल्प नंबर बी, भ्रमर गीत। क्लियर है। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या साठ, तो इसका जो प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से किस पुस्तक के लेखक आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं? तो इनकी जो पुस्तक है देखिए वो है आपकी विकल्प नंबर सी, कबीर। ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, शक्ति के विद्युतीकरण विद्युत कण जो व्यस्त विकल्प बिखरे हैं हो निरुपाय समन्वय उसका करे समस्त विजयनी मानवता हो जाए। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये किसकी पंक्तियाँ हैं, किस सर्ग में है ये, ये है आपके श्रद्धा में जो कामायनी का सर्ग है। ठीक है, तो जयशंकर प्रसाद का कामायनी या फिर उनके जो नाटक या उनकी जो कविताएँ हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है, वहाँ से प्रश्न बनने की संभावना हमेशा ही रहती है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, राम की शक्ति पूजा का काव्य रूप क्या है? तो इसका सही उत्तर होगा आपका विकल्प नंबर सी, प्रबंध काव्य। नेक्स्ट देखिए, प्रियंवद का उल्लेख अज्ञेय की किस कविता में हुआ है? तो ये हुआ है असाध्य वीणा में। ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, मुक्तिबोध की कविता अंधेरे में की अंतिम जो पंक्ति कौन सी है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर सी, परम अभिव्यक्ति अनिवार्य आत्मसंभवा, है ना। तो ये क्या है, अंधेरे में कविता की आखिर की पंक्तियाँ हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, फांसी जिस जीवन को उत्पन्न करने में हमारे संसार की सारी शक्तियाँ, हमारे विकास, हमारे विज्ञान, हमारी सभ्यता द्वारा निर्मित सारी क्षमताएँ या औजार असमर्थ हैं, उसी जीवन को छीन लेने में, उसी का विनाश करने में ऐसी भोली हृदयहीनता फांसी। उपयुक्त पंक्तियाँ किस कथाकार की हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर सी, अज्ञेय की। नेक्स्ट है, हिंदी में कृषक संस्कृति का महाकाव्य किस उपन्यास को कहा गया है? तो ये वाला प्रश्न बहुत आसान था, इसका जो सही उत्तर होना था गोदान। ठीक है, विकल्प नंबर डी। नेक्स्ट देखिए, अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहाँ पहुँच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। तो ये वाली पंक्ति हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि किसकी है ये, ये है कार्नेलिया की, जयशंकर प्रसाद का जो नाटक है देखिए वहाँ से ये ली गई हैं। कौन से नाटक में है ये, ये आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर आपको नहीं मालूम तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जो जयशंकर प्रसाद के ऊपर हमने जितने भी लेक्चर तैयार किए हैं उनमें कहीं ना कहीं आपको ये ज़रूर मिल जाएगी।
नेक्स्ट है देखिए, आधे अधूरे का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो आधे अधूरे किसका नाटक है ये भी आपको पता होना चाहिए, और ये कब लिखा था? 1969 में। तो 68 का देखिए क्या उत्तर होगा, विकल्प नंबर डी सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, गोदान के अंत में निम्नलिखित पंक्तियां दाता दीन से किसने कही हैं? महाराज, घर में न गाय है, न बछिया, न पैसा, यही पैसे हैं, यही इनका गोदान है। तो ये कहती हैं धनिया। ठीक है, तो देखिए प्रश्न इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि धनिया की ये पंक्तियां किसके संबंध में है या किसको कही हैं, तो ये दाता दीन से कहती है वो। ठीक है, विकल्प नंबर बी इसका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, छायावाद के समर्थ आलोचक, तो ये हैं आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी। तो वाजपेयी जी जो कैसे हैं, कैसे आलोचक हैं, ये हैं सौष्ठववादी आलोचक। इस तरीके का प्रश्न बनने की संभावना भी रहती है। निम्नलिखित में से किस रचनाकार का संबंध इलाहाबाद से नहीं है? महादेवी वर्मा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद या फिर सुमित्रा नंदन पंत। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर सी, जयशंकर प्रसाद। तो इनका जन्म स्थान कहाँ है? यह है झारखंड के, और इसीलिए इनका जो बाल्यकाल का नाम है ये झारखंडी भी है, और इनका जो उपनाम है वो है कलाधर। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका देखिए, मित्रों मरजानी की लेखिका कौन है? तो ये है कृष्णा सोबती जी। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या 73, जूठन के लेखक कौन हैं? तो जूठन किस तरीके की आत्मकथा है ये ये भी विधा पता होनी चाहिए आपको कि किस विधा की रचना है जूठन, आत्मकथा है, और ओम प्रकाश वाल्मीकि इसके आत्मकथाकार हैं। और ये कब लिखी गई थी? उन्नीस सौ सत्तानवे में, जबकि पहली जो आत्मकथा थी मोहनदास नैमिश्राय की थी, अपने अपने पिंजरे उन्नीस सौ पंचानवे में। और यहाँ से भी प्रश्न दोस्तों पूछा गया था यूजीसी नेट की परीक्षा में। तो देखिए बहुत सारे प्रश्न मैं बार बार कहता हूँ कि जो यूजीसी नेट की परीक्षा में पूछे जाते हैं वैसे ही प्रश्न नेट में भी पूछने की संभावना रहती है, इसलिए यूजीसी नेट की जो प्रीवियस ईयर के पेपर हैं उनको भी एक बार ज़रूर देख के जाएं। विखंडनवाद के जनक कौन हैं? तो ये हैं आपके जैक देरिदा। ठीक है, विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। आज का हमारा जो आखिरी प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से किस लेखक का संबंध हिमाचल प्रदेश से रहा है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा चंद्रधर शर्मा गुलेरी। तो गुलेरी इनको इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये गुलेर जगह के थे, और गुलेर किसको कहा जाता है? जो आपका कांगड़ा है उसको। ठीक है, तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी कहाँ से हैं? हिमाचल के कांगड़ा से। जबकि अन्य जो एक और साहित्यकार हुए हैं देखिए हिमाचल से यशपाल, वो कहाँ से हैं ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, शुक्रिया।